दोस्तों, अपनी टीम की करारी हार के बावजूद सौरव गांगुली के पैर छूकर उमरान मलिक ने किया कुछ ऐसा जिसने जीत लिया पूरे क्रिकेट जगत का दिल। जी हां, आपको बता दें कि दिल्ली और हैदराबाद के बीच कांटे का मुकाबला खेला गया, जिसमें एक समय पर बड़ी आसानी से जीत की दहलीज पर बढ़ रही हैदराबाद के जबड़े से दिल्ली ने अंत में जीत को छीनकर इतिहास रच दिया। इसके बाद तो जहां हैदराबाद के फैन निराश थे तो वहीं उमरान मलिक सौरव गांगुली के पास पहुंच जाते हैं। उन्होंने सौरव गांगुली से मिलकर सीधे उनके पैर छुए और ये देखकर तो एक पल के लिए जहां सौरव गांगुली खुद हैरान थे तो वहीं उमरान मलिक के इस अंदाज के लिए जमकर तारीफ हो रही है। वैसे दोस्तों, आपकी इस पर क्या राय है, हमें कमेंट में जरूर बताएं।